चलिए फ्रेंड्स आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है शीतल पिलो हिंदी चानल में तो देखिए इस तरीके की डिजाइन आज हम बनाने वाले हैं तो देखिए ये बहुत संदर डिजाइन है और बहुत लुक देती है हमारे सोपे को आप इसको अपनी पसंद के कलर में ब ना दीजिए तो चलिए इसके लिए हमें इन चीजों की जरुरत होगी ये स्केल ये मशीन कटे ये कटर हमें पेंसिल के नौक के लिए ये कटर हमें कपडा कटकर के लेने के लिए उसके बाद हमें ये पेंसिल लगेगी इस तरह से ये हमें कईची लगेगी जो हमारे धाग यह हमें कपड़ा लगेगा इस तरीके से तो चलिए सबसे पहले हम पैटरन के जानकारी ले लेते हैं तो 25 by 22 इंज का हमें कपड़ा लेना है हमने एक बाजु में 2 इंच डाल दिया है उसके बाद हमने एक एक इंच इस तरीके से डालना शुरू कर दिया है तो आप देख सकते हैं कि कपड़े के ऊपर मैंने लिखा भी है 22, 22 इंच इस तरह से मैंने कपड़ा लिया है उसी तरीके से मैंने कपड़े पे भी लिख दिया है और उसके बाद मैंने क्या किया 25 इंच के साइड पे 2 इंच मार्जिन छोड़ दिया और उसके बाद हर एक चोड़ दिया और एक एक इंच के ऊपर हम लाइनिंग लगाते हुए जाते रहा है जाना है हमें एक एक इंच के लाइन लगाते हुए तो चलिए इसे भी हम आखिर तक बना के ले लेते हैं इसी तरीके से आपको भी बॉक्स बनाने हैं बिल्कुल सभी से माने चाहिए बॉक् के पास इस तरह के की स्केल नहीं है तो आप हमारे चनल पे जाके स्केल का वीडियो देख सकते हैं तो देखिए इस तरह के से हमें ये सब कुछ बॉक्स बना के पूरे तयार करके रेडी करने है और हमें इसके बाद इस तरह से जो पैटरन है हमारा साइट है और यह 22 इंच की हमारी साइट है देखिए 22 इंच की इस तरब से है और वो 25 इंच साइट है हमारी तो देखिए अब हमें क्या करना है इस तरह के से बॉक्स बनाने है और इसके अंदर हमें इस तरह के से डिजाइन लगा देनी है तो देखिए बिल्कुल कोने में सबसे पहले हमें इस तरीके से जो हमारे मार्किंग करना है उसके बाद एक इंच बीच में छोड़ देना है एक कॉलम छोड़ देना है और इस तरब भी एक कॉलम छोड़ दिया इस तरब भी एक कॉलम छोड़ देना है इस तरीके से हर एक तरब से एक कॉल दो लाइन छोड़ देने हैं एक एक इंच के इस तरह से दो छोड़ देने हैं कॉलम पूरे के पूरे आखिर तक और अब हमें दो छोड़ने के बाद बिल्कुल उसी तरीके से लाइन लगाते हुए जाना है निशान लगाने हैं इसी तरीके से तो देखिए अब हमने फिर से ये देखें इसी तरह के से हमें पूरा complete करके ले लेना है हमारा जो pattern है इसको तो चले मैं इसे भी complete करके ले लेती हूँ और तो देखिए ये सब कुछ हमारा जो pattern है वो कपड़े पे हमने उतार लिया है तो देख सकते आप ये पूरा हो चुका है अब हमारा तो देखिए इसक कुछ पैटर्न लगा देते हैं तो इस तरह से दिखाई देता है तो ये बहुत संदर दिखता है तो चलिए अब हमें क्या करना है सिलाई लगा देनी है तो चले शुरू करते हैं कोने से तो देखिए आप कौन से भी कोने से शुरुआत कर सकते हैं तो देखिए सबसे पहले हम से सिलाई लगा देना है हमें तो ये देखिए ये चोथा पॉइंट इस तरीके से और अब हमें क्या करना है फिर से हमें फर्स्ट पॉइंट पे आ जाना है जो हमारा पहला वाला पॉइंट है उसी के ऊपर हमें आ जाना है उधर का ही पॉइंट हमें सिलाई करके ले लेना है तो ये देखिए, इस तरह से हमने सिलाई लगा दिया है, ये देखिए, इस तरह से ये स्क्वेर हमने सिलाई करके ले लिया है, इसे पकड़ना है धागे को एक हाथ से, और एक हाथ से अंगुठे से दबाना है बीच में, और हमें फ्लावर इस तरह से पंखुडिया बनाते धागे को खीचना है तो खीचने से क्या होगा कि जो हमारे 4 पॉइंट हमने सिलाई लगा दिये थे वो बिल्कुल पास में आ जाएंगे और इस तरह से हमें फ्लावर बनाना है उसके बाद हमें इस तरह से इस धागे को 2-3 बार इस तरह से टाइट करके पैक करना है और उसके बाद कट करके ले लेना है तो अब मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ कैसे सिलाई लगा देनी है तो ये देखिए ये पहला वाला पॉइंट है और उसके बाद ये दूसरा वाला कोने का पॉइंट है तो इस तरह से सिलाई लगा दीजिए अब ये हमारा तीसरा वाला पॉइंट है और अब हमारा ये चोथा वाला पॉइंट है तो इस तरह के से अच्छे से सिलाई लगा दीजिए पॉइंट पकड़के और उसके बाद हमें इस तरह से फिर से वापस पहले वाले पॉइंट पे आ जाना है तो देखिये अब हमें क्या करना है बीच में अंगुठा रखना है और दबाना है नीचे और ऊपर की सैट हमें धागे को खीचना है तो इस वज़े से क्या होगा कि हमारा बीच का कपडा है वो पीछे चला जाएगा तो देखिए इस तरह के से पंखुडियों को अच्छे से बना के ले लेना है हमारा फ्लावर अच्छे से बन के तैयार हो जाना चाहिए उसे हाथ से अच्छे से सेट अप कर दीजे और अच्छे से बना लीजे फ्लावर को बाजू की पंखुडियों को तो फ्लावर अच्छा तयार हो जाता है तो अब हमने दो सीलाई लगा दिये है तो ये तीसरा वाला चलिए सीलाई लगा दिते हैं ये दूसरा पॉइंट है हम और फिर से हमें पहले बाले पॉइंट पे आ जाना है इस तरीके से तो इस तरह से खीचिए उसके बाद हमें बीच में अंगुठा रखना है इस तरह से और धागे को खीचना है धागे को खीचने के बाद हमें क्या करना है पंकुडियों को अच्छे से सेट करना है जो तो देखिए फिर से हम यह चोथा वाला फ्लावर बना रहे हैं तो इसी तरह के से फ्लावर बनाने हैं तो यह देखिए इस तरह के सी बॉक्स को अच्छे से सिलाई लगा देनी हैं बिल्कुल कोने वाले पॉइंट को और अच्छे से सिलाई लगा देना हैं उसके बाद हमें अच्छे से फ्लावर बनाने हैं और इस तरह से फ्लावर बनाने के बाद हमें अच्छे से इस तरह से फ्लावर के जो पंकुडिया है उनको सेट करना है उसके बाद हमें इस तरह से अच्छे से पैक भी करना है ताकि वो बाद में खूले नहीं तो चलिए इस तरह से मैंने चार फ्लावर आपको बना के दिखा दिये है तो आपको भी बिल्कुल इसी तरह के से पूरे के पूरे जिदर जिदर हमारे निशान है तो उस बाज़े में आपको पूरे के पूरे इसी तरह के से सेम टू सेम इसी तरह के से फ्लावर बना के सब हुँ थोड़ा तो इसी तरीके से मैं फ्लावर कुछ तैयार करके ले लेती हूँ तो देखिए इस तरीके से मैंने ये इतने तक सिलाई लगा दी है फ्लावर्स की तो देखिए बिल्कुल बीच में हमने कुछ पूरा हो जाने के बाद हमारी जो डिजाइन है ये वो कैसे दिखती है वो भी मैं अभी आपको दिखा देती हूँ तो सबसे पहले हम ये पूरा हो जाने के बाद पीछे वाले साइट देखिए इस तरह से बन जाती है हमारी तो बिल्कुल इसी तरह के से तयार हो जाती है इसमें मैंने धागा कंटिन्यू करके सिलाई लगा दी है तो सब कुछ पूरा हो जाने के बाद इस तरह से हमारी डिजाइन देखने लगती है तो देखिए ये बहुत सुन्दर डिजाइन है और बहुत सुन्दर इस तरह से हमारे जो स्वेरे बन जाते हैं तो सब कुछ पूरा हो जाने के बाद पीछे की साइड से आप इसको कपड़ा जोड के ले लीजे इस तरह से तो मैंने इसमें जोड दिया है और अब हमें इसके अंदर पिलो लगा देनी है तो देखिए इस तरह से हमने कपड़ा लगा दिया है और अब हम इसके अंदर पिलो लगा के आपको दिखा देते हैं बस इतनी ही डिजाइन है सिंपल सी है बहुत पैरिसी है अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और बेल आइकन भी दबा दीजे ताकि इतने सिंपल सिंपल वीडियो जब भी मैं अपलोड करूंगी तो सबसे पहले आपके फोन की भी गंटी बच जाएगी तो आपको पता चल जाएगा कि वीडियो आ चुका है नया तो आप देख सकते हैं तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से इसका लूक है तो नमस्कार